दही में ये चीज मिलाकर हपते में दो बार चेहरे पर मलें 15 दिन बाद सीसे में गलो देख हो जाएंगे हैराग लोग उचेंगे कैसे हुआ ये कमार नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों, चेहरे को चमकदार और कोमल बनाने के लिए आप हपते में दो बार इस घरेलू फेस पैप को लगा सकते हैं आप आएगे कुछी दिनों में चेहरे पर नई चमक और निखार आ रहा है इस वीडियो में जानिये इसे बनाने का पूरा तरीका इसकिन केर और चमक के लिए घरेलू उसके बहुत ही प्रुभावी होते हैं कई बार केमिकल प्रोड़क्ट का इस्तेमाल करने की बजाए हमें अपने घर के रसोई में हपलब चीजों का इस्तेमाल करके तोचा को निखारने का तरीका बनाना चाहिए हर कोई चाहता है कि उसकी स्किन ग्रुइंग और चमकदार देखे हलांकि बदलते मौसम में अपनी स्किन टोन को बनाया रखना बड़ा मुस्किल है लेकिन कुछ घरेलू मुस्के हैं जो चेहरे को सौफ और चमकदार बनाया रखे इसमें ना कोई जंजट है ना कोई पैसे खर्चोंगे यहां हम आपको बता रहे हैं ऐसी दो चीजों के बारे में जो चेहरे पर अध्गुद चमक ला सकती है आपको बस कुछ दिनों तक इन दोनों का पेस्ट अपने चेहरे पर लगाना है और जल्दी ही आपको कमाल का रिजल्ट देखने को मिलेगा अगर आप भी ग्लोइंग इसकिन के लिए धहरे लोग उपाय चमक दार तोचा के उपाय या फेस को चमकाने के तरीके तलास रहे तो यान उसका आपके लिए बहुत ही कमाल का है पहला है हल्दी हल्दी को पियों तोचा के लिए सबसे प्राचीन और प्रुभावी तरीकों में से एया या तोचा को चमक दार बनाने में मजद करता है हल्दी में मौझूद एंटी आक्सिडेंट्स और एंटी इंफ्लेमेंटरी प्रपर्टीज के कारण क्या तचा को हल्दी और चमकदार बनाता है अगला है दही दही में लाक्टिक एसीड होता है जो इसकिन के लिए बहुत भी फाइदे मंद होता है क्या तचा को नरम और मौसराइज करता है और चमकदार बनाता है बात करते हैं कैसे फेस्पैक घर पर ही बनाए एक कटेरे में दो चम्मच हल्दी और एक कप दही ले इन्हें अच्छी इसे मिलाए ताक कि एक घना पेस्ट बन जाए अब इस पेस्ट को अपने चेहरे पर अच्छी तरह से लगाए इसे लगाने के 15-20 मिनट के लिए छोड़े और फिर हल्दी का पेस्ट धो दे ध्यान दे आप इस पेस्ट को अपनी आँखों के चारु तरफ ना लगे बात करते हैं इसके फाइदे के या ग्लोइंग और हल्दी स्किन पाने में मौदद करता है या तोचा के रूखे बन वाले हिस्टे को निखारता है या तोचा को नमी पुदान करता है और उसे अराम देता है बात करते हैं कि कौन कौन से साउधानिया इसमें बढ़तनी चाहिए अगर आपकी तोचा पर खुजली या लालिमा हो तो इस पेस्ट का इस्तेमाल न करें इस पेस्ट को अपनी आँखों के चारू तरफ न लगाए इस पेस्ट को नियमित रूप से इस्तेमाल करके आप अपनी स्किन हेल्थ चमकदार निखरी हुई महसूस करेंगे तो अब घर पर ही इन दो चीजों का पेस्ट बनाएं और पायें चमकदार तुचा का दोफ़ा